गुड इवनिंग दोस्तों, मैं हूं Vishvesh और फिर से आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। देखिए, एक चीज़ जो सब कोई जानना चाहता है कि कैसे ढूंढते हैं हम इंट्राडे स्टॉक और कैसे हम फाइंड आउट करते हैं वो परफेक्ट ब्रेकआउट जो you know next day चल जाता है या सेम डे चल जाता है, कैसे होता है वो BTST सिलेक्शन। तो अगर ये सब क्वेश्चंस अगर अब तक आप जानना चाहते थे तो आज का वीडियो है आपके लिए। और मैं ये कहना चाहूँगा कि अब तक अगर आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया तो please do subscribe and please place that bell icon. Okay, so सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज़, क्या चीज़ों को आपने देखना है एंड ऑफ द डे, मतलब मार्केट ख़त्म होने के बाद। ऐसा कहा जाता है कि end of the day analysis noiseless analysis होता है क्योंकि मार्केट मूव नहीं कर रहा होता है। You are not you know in a hurry to arrive at a decision, you are not you know waiting for you know things to make a call कि ऊपर जाएगा नीचे जाएगा नहीं, you don't want to take a position immediately. तो आप पीस ऑफ द माइंड में रहते हो एंड आप जो डिसीजन लेते हो वो decision based on the facts, based on the data point, सारे जो आपके पास अवेलेबल है वो लेना चाहिए। तो कौन से ऐसे ही डेटा पॉइंट है जो मैं फॉलो करता हूँ और मैं आपके साथ शेयर करूँगा। तो सबसे पहले मैं शेयर करना चाहूँगा जो मैं डेटा पॉइंट फॉलो करता हूँ, पहला मार्केट इटसेल्फ। आज मार्केट क्या था? सो आज फिफ्थ मार्च थी, मार्केट काफ़ी वॉलेटाइल था और आपने देखा है कि अभी मैं आपको स्क्रीन पे दिखाता हूँ। देखिए ये स्क्रीन के ऊपर चार्ट है और ये स्क्रीन के ऊपर प्राइस चार्ट, और मैं सारी अपनी ड्राइंग्स हटा देता हूँ। आज का ये तीसरा दिन ऐसा है जब मार्केट ने लो टॉप लो बॉटम बनाया। तो जब मैं मार्केट को देखता हूँ तो मैं ये समझने की कोशिश करता हूँ कि क्या मार्केट ने आज अपने पैटर्न को कंसिस्टेंट रखा। मार्केट क्या था आज, मार्केट का फॉर्मेशन क्या था, मार्केट की कैंडलस्टिक क्या थी, मार्केट के Indicators क्या थे, ये सारी चीज़ें को मैं एक ही फर्स्ट में ऐड कर देता हूँ। तो जब मैं निफ्टी का चार्ट देख रहा हूँ तो मैं ये देखना चाहता हूँ, तो आज के निफ्टी के चार्ट में जो चीज़ मैं ऑब्जर्व कर रहा हूँ वो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि आज के निफ्टी के चार्ट में lower top low bottom formation बना है on a third consecutive day. तो ये देखिए lower top low bottom consistently आपको दिख रहा है ये पर्टिकुलर चार्ट के ऊपर। और यहाँ पे जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये नहीं है कि आप आ, कैसे you know चीज़ों को अराइव होते हो in terms of decision, but important ये है कि आप वो सारी चीज़ें नोट कर पा रहे हो नहीं कर पा रहे हो। जैसे कि मैं नोटिस कर रहा हूँ यहाँ पे कि निफ्टी ने आज ये गैप जो था उसको वायलेट किया है।
फिर अगर वीकली क्लोज है तो मैं वीकली कैंडल करके देखता हूँ कि क्या बनी है वीकली कैंडल, ठीक है। तो आज वीकली कैंडल को अगर आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि today after two weeks of negative you have finally got a positive candle, but इसका जो शेडो है वो वही रेंज में है जहाँ से वो फेल होता है। तो नटशेल में क्या देखता हूँ जब मैं मार्केट को कहता हूँ, निफ्टी और बैंक निफ्टी दो Benchmark Indices है और थोड़ी देर में मैं आ, वो सारी चीज़ों पे जाऊंगा जो मैं इन रूटीन करता हूँ, डिटेल में करता हूँ। बट जब मैं चार्ट ओपन करता हूँ और मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि मैंने पूरा दिन मार्केट नहीं देखा है, तो अगर मैंने पूरा दिन मार्केट नहीं देखा है और जब मैं end of the day price को ओपन कर रहा हूँ तो सबसे पहले मैं देखना चाहता हूँ कि प्राइस ने आखिर कौन सी ऐसी फॉर्मेशन बनाई है, ठीक है। क्या आज डेली MACD सेल गया, क्या आज RSI ओवरबॉट था, ओवरबॉट नहीं था, जो सारे इंडिकेटर आप देखते हो मोस्टली मैं प्राइस पर रिलाई करता हूँ। तो आज कौन सी ऐसी candlestick pattern थी जो मुझे नोटिस करनी चाहिए। And for you know those people who doesn't know what is candlestick pattern, हम आने वाले वीडियोस में एक सीरीज शुरू करने वाले हैं candlestick pattern के ऊपर। तो अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ अभी तक आप सब्सक्राइब कर सकते हो, और क्योंकि आपको यू नो नोटिफिकेशन मिल जाए। नाउ जहाँ तक मार्केट की बात है और जहाँ तक you know price chart की बात है, तो candlestick in my opinion is a single most important thing, because वो साइकोलॉजी ऑफ अ ट्रेडर समझाता है आपको, psychology of the you know that given point of time all put together क्या सोच रहे थे वो आपको समझ में आता है। मेरा ऐसा मानना है कि जब आप मार्केट की बात करते हो तो आप, ये निफ्टी का चार्ट है, मैं अभी बैंक निफ्टी का चार्ट करता हूँ, तो देखिए बैंक निफ्टी का थर्ड कंसेक्यूटिवली नेगेटिव क्लोज है। बट इस नेगेटिव क्लोज के साथ में इंटरेस्टिंग चीज़ क्या है, इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि इस week third weekly consecutive negative close के साथ में इस वीक बैंक निफ्टी ने क्या किया है, बैंक निफ्टी ने इनसाइड बार बनाया है। What is inside bar? Inside bar जिसमें आपकी इनसाइड बार पैटर्न वो होती है जिसमें आपकी इस वीक की पूरी trading रेंज प्रीवियस वीक में रह जाती है। तो अगर आप यहाँ पे नोटिस करेंगे तो बैंक निफ्टी का ये वीक का पर्टिकुलर कैंडल प्रीवियस वीक के एंटायरली रेंज में है, प्लस उसकी जो बॉडी है वो भी उसमें है। तो this is a very very important reading for me. This tells me कि even though it may have look volatile, लेकिन मार्केट प्रीवियस वीक के कंपेयर में तो रेंज बाउंड ही था। तो नेट नेट मैं ये कहना चाहूँगा पहले पॉइंट में कि मैं जब मार्केट को end of the day analysis करना शुरू करता हूँ तो मैं निफ्टी बैंक निफ्टी के फॉर्मेशन, उनके सारे Indicators, मैं RSI, MACD वगैरह काफ़ी चीज़ें देखता हूँ, वो मैं डिटेल में आने वाले वीडियो में कवर करूँगा। बट फिलहाल के लिए आप समझिए, आपको चार्ट पे ये ऑब्जर्व करना है कि आज फॉर्मेशन क्या थी।